नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. बिहार में चुनाव है, 28 अक्टूबर को है, 3 को है, 7 को है, 10 को नतीजे आ जाएंगे। लेकिन बड़ा सवाल है, बड़ा उलटफेर है, क्या बिहार में बीजेपी की सत्ता आएगी? क्या RSS वहां चाल चल रही है? और क्या rjd सत्ता से बाहर रहेगी? वहां एक कैंपेन चलाया जा रहा है, एक प्लुरल्स पार्टी आई है, एक महिला है, वो सिर्फ कैंपेन चलाती है कि बिहार में 30 साल में बर्बादी हुई है। 30 साल मतलब 15 साल लालू यादव का रिजिम और 15 साल nitish kumar का रिजिम। और अब उनकी कोशिश है, दरअसल वो कोशिश कर रहे हैं कि बिहार में कोई S C S T O B C minority का सीएम अब न बने, वहां कोई सवर्ण सीएम आए जिन्होंने 40 साल तक उस राज्य में सत्ता किया है, वो उसकी बात नहीं कर रहे, वो सिर्फ 30 साल की बात कर रही हैं। खैर S C S T O B C minority की कितनी एकजुटता है तो देखने को मिलेगी। लेकिन अब आते हैं पॉलिटिकल गठबंधन पर। वहां bjp nitish kumar के साथ गठबंधन में थी और वहां एलजेपी भी गठबंधन में थी, लेकिन अब नया खेल शुरू हो गया है। दरअसल बीजेपी वहां सत्ता में अकेले आ नहीं सकती है, nitish kumar को दरकिनार कर नहीं सकती है, इसलिए उसने एलजेपी के जरिए एक नया खेल रचा और उसकी कोशिश हुई कि चूंकि इस देश में मुस्लिम और दलित और पिछड़ा समाज के लोग बीजेपी से बहुत नाराज हैं, वो किसी कीमत पर वोट नहीं देंगे, तो उन्होंने एलजेपी को समझाया कि तुम अलग से चुनाव लड़ो, दलित समाज का वोट काट लो, वो वोट जो है न नीतीश को मिले न rjd को मिले और दोनों हार जाएंगे, और बीजेपी का वोट और दलित वोट एलजेपी को मिलेगा और तुम जीत जाना, बाद में हमारा समर्थन कर देना, हम सरकार बना लेंगे। खैर nitish kumar इस खेल को समझते हैं, लेकिन वो करे तो क्या करे, वो rjd के साथ जा नहीं सकते हैं क्योंकि उनको धोखा दे दिया। तो अब दाव पर लगा है, कोई S C S T O B C minority का सीएम नहीं बन सकता है अगर बीजेपी आती है तो। अब ऐसे में दाव पर लगा है। अब S C S T O B C minority, खासकर शेड्यूल कास्ट के लोगों को समझना चाहिए कि अगर आपने एलजेपी को वोट दिया तो एलजेपी तो सिर्फ दलित वोट से जीतेगी नहीं, nitish kumar भी हार जाएंगे और tejashwi yadav भी हार जाएंगे। ऐसे में एक और समीकरण बन रहा है कि अगर nitish kumar को एलजेपी का वोट नहीं मिलता है और बीजेपी कैंडिडेट नहीं देती है तो tejashwi yadav चुनाव जीत सकते हैं। तो ये गठबंधन, ये चाल जो है वो बीजेपी को भारी भी पड़ सकता है। अब बात करते हैं दूसरे बात पर, upendra kushwaha, mayawati और आपको बता दें कि owaisi का एक गठबंधन है। मुझे ताज्जुब हो रहा है कि एक रात में गठबंधन कैसे हो गया। अगर हो भी गया तो क्या ये विनिंग कॉम्बिनेशन है? ये तो वहां की जनता तय करेगी। मैं बिहार अभी गया नहीं हूं, मैं जाऊंगा तो ग्राउंड से आपको रिपोर्ट भी दिखाऊंगा, लेकिन मैं बिहार के लोगों से खासकर अपील कर रहा हूं कि इस वीडियो पर कमेंट कीजिए कि क्या upendra kushwaha, owaisi और mayawati का गठबंधन जो है वो सीट निकालने में सक्षम है या नहीं है। मैं इस बात का पक्षधर हूं, मैं इस देश के सबसे बड़े राजनीति के रसायन शास्त्री मान्यवर kanshi ram साहब के इस लाइन से सहमत हूं कि सरकार मजबूत नहीं कमजोर होनी चाहिए। कमजोर सरकार जो है वो जनता के पक्ष में फैसले करती है। जब बहुमत वाली सरकार होती है डेमोक्रेसी में तो वो मनमानी करती है, चाहे वो राजीव गांधी का 412 हो, चाहे मोदी जी का भी गठबंधन की सरकार हो तीन सौ बेरासी वाले। इसलिए मान्यवर साहब कहते थे कि सरकार कमजोर नहीं, बेबस होनी, मजबूत नहीं, कमजोर होनी चाहिए। तो अगर मिलीजुली सरकार बनती है तो अच्छी बात है, लेकिन जिस तरह से गठबंधन हुआ है उससे डर तो पैदा होता है कि rjd को रोकने के लिए ही क्या यह सब किया जा रहा है। ऐसे में बड़ा चंक वोट का ये लोग काटता दिखते दिख रहे हैं, लेकिन कुछ फैसले, कुछ सीटों पर ये लोग जीत भी सकते हैं जहां कुशवाहा और मुस्लिम, लेकिन मुस्लिम समाज बहुत टैक्टिकल वोटिंग करेगा, शेड्यूल कास्ट के लोग बहुत टैक्टिकल वोटिंग करेंगे, तो rjd अभी फायदे में दिख रहा है। लेकिन rjd के साथ भी एक समस्या है। rjd ने जिस तरह से टिकट बांटा है उससे लगता है कि उस सवर्ण के तरफ ज्यादा झुक रहे, उनको लगता है कि सवर्ण वोटर उनके साथ आ जाएंगे, ऐसा होता दिख नहीं रहा है। अगर rjd ने जितना सीट congress को दिया है, congress के पास सबसे बिहार में कमजोर नस congress है। congress के पास न तो दलित वोट है न मुस्लिम वोट है, सवर्ण उनको वोट करते नहीं है, वो rjd के कैडर वोट से ही काम चलाएगा। मुझे नहीं पता उसको 70 सीटें क्यों मिली है। लेफ्ट को लेकर भी जो लालू यादव की समझ है वो शायद अब उनकी कम पड़ने वाली है। लेफ्ट के जो पहले S C S T OBC minority के लोग झंडा उठाते थे, नेता सवर्ण होते थे, अब ऐसा है नहीं। वहां कोई भी S C S T OBC अब लेफ्ट का झंडा नहीं उठा रहा है, उसको 30 सीट देना भी समझ से परे है। अगर यही 70 और 30 100 सीटें अगर tejashwi yadav ने upendra kushwaha, हम और सहनी को दिया होता तो ज़्यादा फायदे में होते। हम ये भी जानते हैं कि जो निषाद समाज के लोग हैं, जो कुशवाहा समाज के लोग हैं, उनका हिंदुआइजेशन बहुत तगड़ा है, वो उनका कम ही वोट इनको मिलता, लेकिन अगर ये उनको साथ रखते तो वोट मिलता। तीस-तीस सीटें दी जा सकती थी, पच्चीस-पच्चीस सीटें भी, हमको 25, अ, इंसान विकास को 25, upendra kushwaha को 25, रावण और mayawati की पार्टी को भी अगर इस सीट देते 10-10 तो भी इनको ज़्यादा फायदा था। तो यहाँ गलतियां हुई हैं। अगर 120-40 सीटों पर भी तेजस्वी लड़ते और 100 सीट भी इधर बांट देते तो ये फायदे में रहते, लेकिन फिलहाल ये दिख नहीं रहे हैं। तो बिहार में एक तो साफ हो गया है कि बीजेपी दो तरह से चाल चल रही है। बीजेपी की चाल से नीतीश भी खत्म हो जाएंगे और चिराग पासवान भी खत्म हो जाएंगे। और बीजेपी की अगर चाल सही होती है, सटीक बैठती है, कुछ लोग सूत्र बता रहे हैं कि upendra kushwaha, mayawati और owaisi का जो एक रात में गठबंधन हुआ है, ऊपर वाले का दबाव है। ऊपर वाला आप सब समझते हैं किन लोगों का दबाव है, लेकिन जनता बहुत समझदार है। बिहार की जनता उड़ती चिड़िया को हल्दी लगाती है।
ऐसे में देखना पड़ेगा कि rjd के लिए फायदेमंद है या नुकसान है। मुझे फिलहाल नुकसान दिखाई दे रहा है। बात रही ईबीसी पर, तो nitish kumar ने ईबीसी के लोगों को बहुत टिकट बांटा है, लेकिन उनका चुनाव सबसे बुरी हालत अगर किसी की होगी तो वो jdu की होती दिख रही है, क्योंकि उनके साथ न तो सवर्ण वोटर जाएगा, वो एलजेपी को वोट करेगा जो बीजेपी की राजनीति है, सवर्ण वोट पड़ेगा नहीं उनको, थोड़ा बहुत वोट पड़ेगा। दलित समाज के लोग उनसे नाराज है, वो तो rjd को वोट देंगे या या एलजेपी को वोट देंगे। तो शेड्यूल कास्ट को सावधान होना चाहिए, उनको rjd, एलजेपी और उपेंद्र नीतीश जो गठबंधन है उस पर ध्यान देना चाहिए। अगर आप पिछड़े समाज से हैं, मुस्लिम समाज से हैं, तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि कौन लोग बीजेपी को हरा रहे हैं। एलजेपी ने पहले कह दिया है कि अगर वो जीतेगी तो बीजेपी का समर्थन करेगी, तो ऐसे में देखना पड़ेगा कि rjd, upendra kushwaha, mayawati और owaisi की पार्टी में कौन सीट जीत रहा है। टैक्टिकल वोटिंग के लिए जो जीतने वाला उसी को जीतेगी, कि ये तय है कि mayawati, owaisi और upendra kushwaha की पार्टी बीजेपी के साथ तो सरकार नहीं बनाएगी, ये तो तय है। congress के विधायक भाग जाएं ये अलग बात है, rjd के विधायक भाग जाए ये अलग बात है कि वो सरकार नहीं बनाएंगे। बीजेपी के साथ जा सकती है तो सिर्फ एलजेपी और jdu. तो एलजेपी और jdu दोनों को निपटाने की बीजेपी ने ही तैयारी कर दी है। ऐसे में rjd बचता है। rjd को निपटाने के लिए जो गठबंधन बना है, लेकिन बिहार के लोग बहुत होशियार हैं, मुस्लिम समाज को कैटेगराइज के लिए वोट करना चाहिए। अब देखने वाली बात होगी कि rjd का क्या रुख रहता है। फिलहाल तो rjd का पलड़ा कमजोर होता दिख रहा है mayawati और upendra kushwaha और owaisi के गठबंधन से, लेकिन जनता को अगर ये मैसेज वो देने में कामयाब रहें कि ये गठबंधन बीजेपी के दबाव में किया गया है और लोजपा भी बीजेपी के इशारे पर चुनाव लड़ रहा है, तो खेल बन सकता है। वैसे बीजेपी ऊपर से दिखा रही है, अपने नेताओं को सस्पेंड कर रही है, लेकिन आप मान लीजिए 243 सीटों पर बीजेपी चुनाव लड़ रही है, jdu का पत्ता साफ है। jdu को वोट देना पानी में फेंकना, ये मैं तय मान सकता हूं, क्योंकि jdu को कोई भी कैडर वोट नहीं है। न तो उनको सवर्ण वोट करने जा रहे हैं, न उनको शेड्यूल कास्ट के लोग वोट करने जा रहे हैं, न उनको मुस्लिम वोट करने जा रहे हैं, तो उनको वोट देगा कौन? अब आपको तय करना है कि अगर आप बीजेपी विरोधी हैं तो किस पार्टी को वोट दे, जो सत्ता जो जीतने वाला हो उसी को वोट दीजिए, नहीं तो ऐसा ना हो कि तीन भाई में दो भाई लड़ेंगे तो तीसरा पड़ोसी, तीन भाई आपस में लड़ेंगे तो पड़ोसी आपका फायदा उठा ले जाएगा। और जानबूझकर ये सब प्लान किया गया है, लेकिन tejashwi yadav इस बात को समझ रहे होंगे, गलतियां उनसे हुई। अब देखते हैं कि S C, S T, OBC, minority का क्या होता है। फिलहाल बीजेपी ने जो फिलहाल बीजेपी ने जिस तरह से जाल बिछाया उससे तो साफ है कि वो कहीं ना कहीं सफल होती दिख रही है, लेकिन बिहार के लोग राजनीतिकली बहुत समझदार होते हैं, उनको पता चल गया है कि किसी कीमत पर अगर सत्ता में अगर विकास जो है, जो यूपी में जिस तरह से विकास हो रहा है उस तरह से विकास नहीं करना है तो वोट नहीं देंगे। nitish kumar सबसे नुकसान में दिख रहे हैं, एलजेपी सबसे ज़्यादा नुकसान में दिख रही है। मुकाबला तो rjd वर्सेस बीजेपी में है। अब देखते हैं कि rjd इसको कितना आगे ले जाती है, लेकिन 70 सीट congress को और 30 सीट लेफ्ट को ये कुछ पच नहीं रहा है। लेकिन upendra kushwaha, mayawati और owaisi की जो पार्टी है वो नुकसान करती दिख रही है। अगर ये लोग सीट जीतते हैं तो फिर बीजेपी के लिए भी मुश्किल हो जाएगी, लेकिन एलजेपी और nitish kumar के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है, वो शायद ही जीत पाए। लेकिन ये तो तय है कि बीजेपी ने nitish kumar को ख़त्म कर दिया है और ओबीसी आरक्षण, ओबीसी राजनीति को भी ख़त्म कर दिया है, और बीजेपी अब nitish kumar का सत्ता में आना बहुत मुश्किल है। इसलिए जो उनके समर्थक हैं SC ST OBC minority के लोग, उनको समझना चाहिए कि उनके लिए कौन फायदेमंद है। फिलहाल बीजेपी की राजनीति से नीतीश स्पष्ट दिख रहे हैं, देखना पड़ेगा आगे आने वाले चरणों में वो क्या करते हैं। लेकिन ये तो तय है कि 243 सीटों पर बीजेपी चुनाव लड़ रही है। अब जनता को तय करना है कि वो बीजेपी के साथ है या rjd के साथ है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, बिहार में इस बार क्या होगा, किस करवट बैठेगा ऊंट, किसकी खुलेगी लॉटरी और nitish kumar का क्या होगा, क्या एलजेपी सीट जीत पाएगी, क्या nitish kumar खत्म हो जाएंगे और क्या rjd अपने आप को समझा पाएगी, क्योंकि भविष्य में rjd, upendra kushwaha, mayawati और तेजस अगर owaisi सीट निकालते हैं तो वो गठबंधन संभव हो सकता है। क्या congress को 70 सीटें देना अच्छा है या गलत है, लेफ्ट का कोई साख है? इन तमाम बातों पर अपनी प्रतिक्रिया दीजिए, ग्राउंड रिपोर्ट आप बताइए, कमेंट जरूर कीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।